बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम student, C S six zero seven artificial intelligence के lecture number four, five and six and seven, चार lectures हम एक साथ करेंगे, इसमें आप लोग को welcome. आज हम देखेंगे चार lectures जिसमें हमारे पास फर्स्ट जो टॉपिक है वो है प्रॉब्लम सॉल्विंग। अच्छा, प्रॉब्लम सॉल्विंग जो स्टार्ट है प्रॉब्लम सॉल्विंग से लिया, लेकिन प्रॉब्लम कौन सा है वही प्रॉब्लम है जो हम पीछे लेक्चर्स में करते आ रहे हैं। अगर आपने पिछले लेक्चर्स नहीं देखा तो फर्स्ट आप उसको देख लें, क्योंकि आपको पता चले कि हम कौन सी प्रॉब्लम लेकर चल रहे थे। तो जिन्होंने लेक्चर देखा है तो उनको तो ये पता होगा कि हम इंटेलिजेंस से रिलेटेड बात कर रहे थे कि I Q level क्या होता है किसी का, और स्पेशली जो एग्जांपल थी हमारे पास वो थी हमारे पास एक रैट की एग्जांपल, जैसे उसको पनीर के टुकड़े की तलाश में था वो, और उसके लिए वो कैसे पॉसिबल पाथ देखता था और कैसे वो काम करता था, उसका I Q level उससे पता चल रहा था। सो, यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व वही है। उसमें सबसे पहला जो प्रॉब्लम सॉल्व में टॉपिक है आपका, जो मोस्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, यहाँ से आपका बेसिकली जो है वो लेक्चर आप कह सकते हैं एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट शुरू होता है। उसमें है classical approach. Classic classical approach कौन सी अप्रोच होती है, तो देखें ये जो सारी थ्योरी है ना, इसको मैं आपको अपने अल्फाज में बता देती हूँ कि क्लासिकल अप्रोच एक ऐसा मेथड है, अगर आपके पास कोई प्रॉब्लम है, छोटा है या बड़ा है, कोई भी प्रॉब्लम है आपके पास, आप उसको, आपके पास उसके लिए सोल्यूशन नहीं है, यानी एग्जैक्ट सोल्यूशन नहीं है, लेकिन आप अप्लाई कर रहे हो कभी एक मेथड से, कभी दूसरे मेथड से, कभी तीसरे मेथड से, कभी चौथे मेथड से आप ट्राई कर रहे हो, फाइनली आप क्या आप सोल्यूशन मिल जाता है। इसका मतलब है अपने क्लासिकल अप्रोच, यानी हिट एंड ट्रायल मेथड भी इसको बोलते हैं, ठीक है। इसको आपने प्रॉब्लम को हिट एंड ट्रायल के मेथड से सॉल्व किया। अब हिट एंड ट्रायल मेथड कौन सा है कि आपने एक ही प्रॉब्लम था लेकिन आपने उस पर हर जो सोल्यूशन है वो अप्लाई किया, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आपने ट्राई किया, सॉल्व करने की कोशिश की, तो फाइनली आपको रिज़ल्ट मिल गया। अब अगर हम वो वही पुरानी एग्जांपल लें और इसको इस कंसेप्ट को मज़ीद अच्छा करें, तो वो माउस वाली जो एग्जांपल थी जिसको पनीर के टुकड़े की तलाश थी, तो उसने कैसे तलाश किया उसको, उसने हिट एंड ट्रेल के मेथड से उसने एक रास्ता देखा, अगर रास्ता बंद था तो उसने दूसरा रास्ता लिया, दूसरा रास्ता बंद था तीसरा लिया, यानी फाइनली वो क्या हो गया कि वो अपने मकसद तक पहुंच गया या वो कामयाब हो गया। अच्छा, इसको मज़ीद एक और एग्जांपल देखेंगे तो हम इसको अच्छे से समझ लेंगे। वो कौन सी एग्जांपल है वो यहाँ देखें, आपके पास सेकंड एग्जांपल है एक बॉय की है जो लाइक आप कह लें कि आपके घर गेस्ट आए हैं और उनका आ, उनको आप कहें कि लाइट को जो है वो ऑफ़ कर दें या ऑन कर दें। आपके रूम में डार्कनेस है, आप लाइट ऑन करने को कहते हैं। अब जो बोर्ड है आपका, आपके रूम में जो स्विच बोर्ड है उस पर पाँच छः बटन्स लगे हैं। अब उसको नहीं पता कि ये कौन सा बटन जिससे लाइट ऑन होनी है, तो वो क्या करेगा, हिट एंड ट्रायल वाले मेथड को अप्लाई करेगा। पहले एक बटन को ऑन करके देखेगा, उसको ऑफ करेगा, फिर ऑन करेगा दूसरे को, फिर थर्ड को ऑन करेगा, फोर, फाइनली क्या होगा कि आपकी जो लाइट है वो रूम की ऑन हो जाएगी। तो इसका क्या मतलब हुआ कि उसने हिट एंड ट्रायल वाले मेथड पे अप्लाई किया। तो बेसिकली ये चीज़ होती है हिट एंड ट्रायल। अब यहाँ पर जो ये एग्जाम्पल्स हैं, इतनी लेंथी जो थ्योरी लिखी है, इसका आपके एग्जाम से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन आपको समझाने के लिए हम इसको सिर्फ देखेंगे, बाकी जो है डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। हिट एंड ट्रायल क्या है, ये क्लासिकल जो अप्रोच है ये क्या चीज़ है, ये आपको समझ होनी चाहिए, एग्जाम में आने के इनके चांसेस होते हैं। अच्छा, फिर एक और एग्जांपल इन्होंने दी है, वो कौन सी है, वो कम्बिनेशन लॉक की है। लाइक आपके घर में कोई बॉक्स है या कोई मोबाइल पैटर्न भी आप कह सकते हैं इसमें, जिस पे आप लॉक लगाते हैं और वो फोर डिजिट या थ्री डिजिट का होता है, तो आप रेंडमली अप्लाई करते हो एक एक डिजिट को कि हो सकता है ये कम्बिनेशन ठीक सेट लग जाए और फाइनली आप इस अपने जो है वो फाइनल तक पहुँच जाए, आपको ठीक पासवर्ड मिल जाए। और समटाइम ऐसा भी होता है कि हिट एंड ट्रायल हर बार ठीक नहीं होता, यानी ज़रूरी नहीं है कि हिट एंड ट्रायल के मेथड से आप अपने सोल्यूशन तक पहुँच जाएँ, ये इसमें कोई शर्त नहीं है, ठीक है। ये मतलब ज़रूरी नहीं कि आप अपने प्रॉब्लम के सोल्यूशन तक पहुंच जाए, सम टाइम आप पहुंच भी जाते हैं और सम टाइम आप नहीं भी पहुंच सकते। अच्छा, यहाँ पर एक और वर्ड यूज़ किया हुआ है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पर इन्होंने लिखा है usually work well as trivial problems. ये कौन से प्रॉब्लम्स होते हैं, ये आम प्रॉब्लम्स जो आप सॉल्व करते हैं डेली लाइफ में आपके पास, उसको भी आप हिट एंड ट्रायल के मेथड से जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। अच्छा, होप्स हो कि इस हिट एंड ट्रायल मेथड की जो है वो आपको समझ आ जाए आ गई होगी, क्लासिकल अप्रोच क्या है इसकी आपको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट टॉपिक देखें। अच्छा, इस थ्योरी का आपके एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है, ये आपकी एग्जांपल थी, आपको समझाने के लिए थी। आपका जो बेसिक चीज़ है, मेन चीज़ है, वो ये है कि आपको इसकी डेफिनेशन आनी चाहिए, आपको ये याद होना चाहिए। अगर आप खुद से नहीं लिख सकते, समझने के बाद भी आप खुद लिखने के काबिल नहीं है, तो फिर आप इसको याद कर लें, दो लाइन्स की डेफिनेशन है, इसको अच्छे से याद कर लें, आपका पेपर जो है वो सॉल्व हो जाएगा, यहाँ से क्वेश्चन जो भी आता है। नेक्स्ट देखें। अच्छा, अप्रोच में हमने पहली पढ़ी क्लासिकल अप्रोच, अब सेकंड कौन सी है आपके पास, जनरेट एंड टेस्ट की है, ठीक है। ये दो पॉइंट्स है, आप कह सकते हैं कि प्रॉब्लम को सॉल्व करने के दो मेथड हैं, जिसमें आपके पास फर्स्ट वन है क्लासिकल अप्रोच, ये वाली अप्रोच फर्स्ट वन है, और सेकंड कौन सी है आपके पास, सेकंड है जनरेट एंड टेस्ट। अब देखिए generate and test, hit and trial method को तो हम क्लासिकल अप्रोच में लेकर चल रहे थे ना। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, इसके अंदर आपके पास प्रॉब्लम होगी, आपने प्रॉब्लम के लिए जितने भी आपके पास पॉसिबल सोल्यूशन हैं आप उनको लेकर चलेंगे। सोल्यूशन आप कैसे, हम इस एग्जांपल से देखेंगे। आपके पास एक प्रॉब्लम है, ठीक है, ये देखिए सोल्यूशन जनरेटर है, और यहाँ पर आप देखिए पॉसिबल सोल्यूशन आपके पास कितने ज़्यादा हैं, वन टू थ्री फोर, यानी आ जाता है ये भी सेम उसी तरह जैसे हिट एंड ट्रायल में भी हम ना क्या करते हैं, बारी बारी एक एक सोल्यूशन को चेक करते हैं चेक करते हैं, यहाँ पर भी ऐसा ही होगा। लेकिन फाइनल यहाँ पर क्या होता है कि टेस्टर होता है, एक टेस्टर का काम क्या होता है कि जितने भी आपके एक्स्ट्रा जो मेहनत होती है ना उसको डस्टबिन में गिरा देता है, और जो आपका करेक्ट सोल्यूशन होता है उसको राइट साइड पे रख देता है, सेव कर लेते हैं। तो ये आपकी वो जो मेहनत है, जो करेक्ट सोल्यूशन है उसको एक साइड पे, और इस टेस्टर का क्या काम होता है कि इसने जो एक्स्ट्रा चीज़ें होती है टेस्ट करना कि ये भाई इसने ये जो अप्लाई किया था ये गलत किया, उसको नीचे डस्टबिन में डाल देना। यानी यहाँ पर टेस्टर एक्चुअली जो वर्क होता है वो टेस्टर ने काम करना होता है, ठीक है। टेस्टर आपको बताएगा कि आपका प्रॉब्लम ठीक है या नहीं। अगर टेस्टर ने कहा ठीक नहीं है, वो उसको डस्टबिन में उठा के गिरा देगा और आपकी जो करेक्ट सोल्यूशन होगा वो फिर आपको एक साइड पे कर देगा। लेकिन अप्लाई आपने सारे मेथड करने, यानी हिट एंड ट्रायल वाला मेथड सारा इसमें चलेगा, क्योंकि आपने एक मेथड अप्लाई करना है, दूसरा करना है, तीसरा करना है, चौथा करना है। अब आगे टेस्टर देख ले के फिर जो सोल्यूशन ठीक होगा वो चेक हो जाएगा, और जो नहीं ठीक होंगे आपके जो सोल्यूशन इनकोरेक्ट होंगे वो क्या होंगे, वो सारे डस्टबिन में चले जाएंगे। तो ये कौन सा मेथड था? ये आपके पास मेथड था जनरेट एंड टेस्ट का मेथड, जो नाम से पता चल रहा है कि जनरेट। अब दो मेथड आपने याद रखने के पड़े हैं, एक क्लासिकल अप्रोच है, दूसरा जनरेट एंड टेस्ट का अप्रोच है। ये दोनों इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ से छोटी छोटी बातें पूछे जा सकती हैं, टेस्टर कहाँ यूज़ होता है, ये किस लिए काम करता है, क्लासिकल अप्रोच में हिट एंड ट्रेल क्या चीज़ है, इस, इस तरह के क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आते हैं। नेक्स्ट आपके पास है प्रॉब्लम रिप्रेजेंटेशन। रिप्रेजेंट किया है प्रॉब्लम को, कौन सी प्रॉब्लम को, वही जो लाइट वाली प्रॉब्लम थी उसको एक ग्राफ की मदद से ग्राफ की मदद से रिप्रेजेंट करने का मकसद ये था कि आपको समझ आ जाए। अब देखिए यहाँ पर उन्होंने स्विच बोर्ड पे तीन बटन बनाए हैं जिसमें तीनों ऑफ हैं बटन। अब क्या करेगा वो जो लड़का है, जो आपका गेस्ट है, ठीक है, उसने क्या करना है, उसने पहले एक बटन को चेक करना है, फर्स्ट वाले को ऑन किया और बाकी दोनों ऑफ हैं। जब ऑन करके उसने देखा कि लाइट नहीं ऑन हुई, उसने पहले वाले को ऑफ कर दिया और सेकंड वाले को ऑन कर दिया। फिर यहाँ से भी उसने देखा कि लाइट ऑन नहीं हुई, उसने इसको भी ऑफ कर दिया, तो, तो थर्ड वाले को ऑन कर दिया, ठीक है। ये जो देखिए लास्ट थर्ड वाला जो है वो ऑन है। इसको मैं थोड़ा क्लोज कर देती हूँ ताकि आप लोग को ये डायग्राम समझ आए। तो यहाँ देखिए उसने पहले ऑन किया, फिर सेकंड वाले को ऑन किया और फिर थर्ड वाले को ऑन किया। अब वो क्या करेगा, यहाँ से कुछ नहीं, फिर फर्स्ट दोनों ऑन करेगा, थर्ड वाला जो है उसको ऑफ ही रहने देगा, उससे भी नहीं होगा, फिर फर्स्ट और लास्ट वाला ऑन कर देगा, मिड वाला ऑफ रहेगा। इसी तरह ये सारे हिट एंड ट्रेल यानी वो सारे मेथड उसने अप्लाई किए, तो फाइनली क्या होगा कि रिजल्ट उसको मिल जाएगा। किसी एक बटन से तो उसका लाइट ऑन हो जाएगी ना, तो ये आपका जो है वो आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके पास है components of problem solving. Components जो है ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं, यहाँ से एम सी क्यूज़ बनाए जाते हैं। ये आप किसी भी सूरत स्किप ना करें, और ये है भी थ्योरी काफ़ी ज़्यादा, लेकिन अगर आप इस टॉपिक को अच्छे से समझ लेते हैं तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं है। कंपोनेंट्स ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग में आपके पास सिर्फ और सिर्फ चार तरह के कंपोनेंट्स हैं, अपने माइंड में रखने, चारों के नाम अपने माइंड में रखने। पहला कंपोनेंट आपके पास है प्रॉब्लम की स्टेटमेंट, दूसरा है आपका गोल स्टेट, तीसरा है सोल्यूशन स्पेस स्पेस और फोर्थ वन है ऑपरेटर्स। चार नाम हो गए। अब चारों को हम बारी बारी देखेंगे, लेकिन इस थ्योरी को नहीं देखेंगे हम। मैं सिर्फ आपको कंसेप्ट दूंगी, आपको वो समझ आएगी, आपकी ये थ्योरी ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगी। अब देखें प्रॉब्लम स्टेटमेंट। प्रॉब्लम स्टेटमेंट का क्या मतलब है कि देखें आप जब किसी प्रॉब्लम पे काम कर रहे हैं तो आपको अगर ये नहीं पता कि आप किस चीज़ पे काम कर रहे हैं, आपकी स्टेटमेंट क्या है। लाइक हम वही एग्जांपल, वही रैट वाली एग्जांपल उठा के रखें सामने कि अगर रैट को ये नहीं पता कि उसको पनीर का टुकड़ा चाहिए था तो वो किस चीज़ पे मेहनत करेगा, वो किस चीज़ के लिए सोल्यूशन फाइंड करेगा, उसको कुछ भी नहीं पता होगा। लेकिन अगर उसको पता है कि उसने पनीर के टुकड़े को तलाश करना है, अपनी स्टेटमेंट उसको जानना बहुत ज़रूरी है, तो वो फिर तभी लेफ़्ट टू राइट फॉरवर्ड करेगा, इधर उधर देखेगा या कहीं भी आना जाना हुआ जा सकता है। उसको स्टेटमेंट पता है कि मैंने इस एरिया में जो है वो ढूंढनी है, यहाँ से इधर उधर नहीं जाना, इस एरिया में पनीर का टुकड़ा है। सो स्टेटमेंट को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ये आपका कंपोनेंट ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग में पहला कंपोनेंट है कि आपने प्रॉब्लम की स्टेटमेंट को समझना है। होप सो कि इसकी समझ आई होगी। नेक्स्ट है प्रॉब्लम सोल्यूशन। प्रॉब्लम सोल्यूशन में अब आपके पास क्या है, इसमें देखें आपके पास जो प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन क्या है, आपका गोल क्या है, आपका मकसद क्या है। लाइक उसी रैट की एग्जांपल लें, उसी माउस की एग्जांपल लें कि उसका क्या मकसद था। उसका मकसद था पनीर के टुकड़े को हासिल करना, यानी उसका सोल्यूशन था कि अपने गोल को हासिल करना। सो यहाँ पर आपके अपने सोल्यूशन का पता होना चाहिए। स्टेटमेंट तो आप जान चुके हैं, अब आपको सोल्यूशन का पता होना चाहिए कि आपने हासिल क्या करना है। थर्ड वन आपके पास है सोल्यूशन स्पेस। सोल्यूशन स्पेस में स्पेस में क्या होता है, यहाँ पर आपने अपने स्टार्टिंग, जहाँ से आपने स्टार्ट लेना है वो पॉइंट्स और आपका गोल, आपका स्टार्ट क्या है और आपका गोल क्या है, यानी आपकी स्टेटमेंट क्या है, आपका मकसद क्या है, आप जिस जिस कार्रवाई में लगे हैं वो कार्रवाई कौन सी है और आपने मकसद क्या हासिल करना है, ये आपका सोल्यूशन स्पेस होता है। ठीक है, यहाँ पर आपका स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट जो है वो दोनों आपके मेंशन होंगे। नेक्स्ट वन जो है वो travelling in the solution space. Travelling देखें नाम से पता चल रहा है, इसके अंदर आपने क्या करना है, ट्रैवलिंग करना है। ट्रैवलिंग मीन्स कि आपने यहाँ पर जो है वो ऑपरेटर्स का यूज़ करना है। अब ऑपरेटर्स एक वर्ड यहाँ पर यूज़ हो रहा है, इसको आपने मेंशन याद रखना है कि ऑपरेटर्स कौन से होते हैं। आप जो लेफ्ट हो रहे होते हो, जो राइट हो रहे होते हो या जो स्ट्रेट जा रहे होते हो, with the help of operators होता है। ठीक है, इनको ये आपके सोल्यूशन में आ रहे होते हैं। ये सारी चीज़ें सोल्यूशन स्पेस के अंदर आ रही होती है कि आपने ऑपरेटर का यूज़ किया, आप कहाँ कहाँ गए, कहाँ कहाँ, ये जो सारी सीक्वेंस आपने इस्तेमाल की ना, तो ये आपके प्रॉब्लम के सोल्यूशन में आ रही होती है। ठीक है, तो यहाँ तक ये चार पॉइंट्स, इसको बहुत अच्छे से आप लोग याद कर लें, समझ तो आ गई होगी। अब इसको अगर नहीं समझ आए इसको एक बार दोबारा सुन लें और इन स्टेटमेंट को समझें। ठीक है, ये कंपोनेंट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट देखिए आपके पास लिखा हुआ है the two one problem. Two one problem means कि यहाँ पर एक प्रॉब्लम है जो बहुत लेंथी वे से आपको यहाँ पर एक्सप्लेन की गई है, लेकिन मैं आपको सिंपल अल्फाज में बताऊँगी जिससे आपको समझ आ जाएगी। इसमें प्रॉब्लम क्या है, तो देखिए प्रॉब्लम है ना आपके पास। अब प्रॉब्लम को सॉल्व आपने किस तरह करना है, इन चार कंपोनेंट्स की मदद से करना है, क्योंकि हमें पहले बताया कि प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए चार कंपोनेंट्स, चार स्टेप आप लेंगे, आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। पहले आप स्टेटमेंट को समझेंगे, फिर आप उसके गोल को, फिर सोल्यूशन स्पेस को, फिर ऑपरेटर्स को। सो सेम हम काम यहीं पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए करेंगे। अब यहाँ पर प्रॉब्लम उन्होंने हमें दी है, जो प्रॉब्लम इस पूरे को जो है वो काफ़ी लेंथी है, यहाँ रीड ना करें, मैं आपको सिंपली समझा देती हूँ। यहाँ पर एग्जांपल में समझाने के लिए यहाँ पर हम ड्रा कर लेते हैं, तभी हम हमें समझ आएगी। एग्जाम्पल हमें इन्होंने दी है कि एक लाइन है, आप एल उसको मेंशन कर दें, एक गोट है जिसको जी से मेंशन कर दें, और एक आप यहाँ पर मेंशन कर दें ग्रास, ग्रास है। ठीक है, ये तीनों चीज़ें हैं एक फार्मर के पास, एफ के पास है। और एफ को क्या है, एफ आपके पास फार्मर है, उसके पास एक लाइन भी है, एक गोट भी है और एक ग्रास, बंडल ऑफ ग्रास, यानी एक घास का गड्ढा आप कह सकते हैं या कुछ बंडल कह सकते हैं, कुछ भी वो उसके पास है। और यहाँ पर एक रिवर है यानी दरिया है और उसके ऊपर एक ब्रिज है, ठीक है, पुल है। अब इस फार्मर को क्या कहा गया कि आपने इस ब्रिज को क्रॉस करना है, यहाँ से आपने इस साइड पे जाना है, दूसरी साइड पे, और यहाँ से आपने किसी एक चीज़ को एक वक्त में एक चीज़ को यहाँ पर इस पुल से क्रॉस करवाना है। या तो आप गोट को क्रॉस करवाएं, या फिर आप ग्रास को लेकर जाएं, या फिर आप लाइन को लेकर जाएं। लेकिन शर्त क्या, कंडीशन क्या है कि आप ऐसी चीज़ लेकर जाएं कि आप अगर लाइन को लेकर जाते हैं तो पीछे क्या ख़तरा होगा, अगर हम लाइन को इस साइड पे ले जाएंगे तो पीछे घास को जो बकरी जो है अपने गोट रखी थी यहाँ पे ना, वो क्या करेगी, वो सारा घास खा जाएगी।
तो अगर हम घास ले जा लेकर चले जाते हैं तो पीछे क्या होगा, लाइन तो हैवी है, आपकी गोट गोट जो है वो वीक एनिमल होता है, तो लाइन हैवी होता है तो लाइन जो है वो गोट को खा लेगी। तो फार्मर को अब ऐसा सोल्यूशन ढूंढना है ताकि उसकी चीज़ें भी महफूज रहें और वो ब्रिज को भी क्रॉस कर सके। और शर्त उसको ये दी गई कि आपने ब्रिज पर एक वक्त में एक चीज़ को लेकर जाना है। सो, यहाँ पर वो इसने प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। अब यहाँ से आपके इंटेलिजेंस को देखना है, मकसद यहीं यहाँ पर ये था कि आपके इंटेलिजेंस का पता चले। अब देख लें यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर हमें बताया कि ये हम वो स्टेप फॉलो करेंगे ना, उसमें हमने बताया कि स्टार्ट लेना है आपने और आपका गोल भी आपको पता होना चाहिए, दोनों चीज़ें हमें पता चल गई। फिर हमें रूल्स बताए हुए, रूल्स क्या बताए हुए कि first move right, second move left, ठीक है, only one move at a time, no backing up. अब नो बैकिंग अप भी नहीं है ना उसमें, और एक वक्त में एक चीज़ को आपने लेके जाना, जो चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी है सेम वही है। अब देखें यहाँ पर अगर तो आप अपने I Q level या अपने दिमाग का इस्तेमाल करेंगे तो आप इसका सोल्यूशन बताएंगे। सो मैं आपको सोल्यूशन इसका बता देती हूँ। ये क्या करेगा फार्मर, यहाँ से फार्मर ने क्या करना है, सबसे पहले उसने उठा कर लेके जाना है। अगर वो लाइन को लेके जाता है तो पीछे आपको पता है ना कि गोट जो है वो ग्रास को खा सकती है, वो खा लेगी, ख़त्म कर देगी। तो फार्मर क्या करेगा, फार्मर गोट को उठा के यहाँ से ले जाएगा। जब गोट को ले जाएगा तो गोट को इस साइड पे रख देगा और पीछे रह जाएगी ग्रास और लाइन, और लाइन तो ग्रास को कभी टच भी नहीं करता, खाता तो नहीं है ना वो इसको, तो वो मतलब रिलैक्स होकर यहाँ से गोट को इस साइड पे ले जाएगा। जब यहाँ पर ले जाएगा, वापस आएगा तो देखेगा कि यहाँ पर लाइन भी है और ग्रास भी, दोनों मौजूद हैं। अब वो क्या करेगा, अब अगर वो ग्रास को जाके वहाँ रखता है अपनी गोट के पास तो ज़ाहिर है गोट उसको भी खा लेगी। अगर वो लाइन को लेके जाता है ग्रास गोट के पास तो गोट लाइन जो है वो गोट को खा लेगा। अब उसके लिए प्रॉब्लम है। अब उसने क्या सोल्यूशन दिया कि यहाँ से वो लेकर जाएगा, ग्रास को लेकर जाएगा, ग्रास को यहाँ से लेकर जाएगा, गोट के पास जाके ग्रास को रख देगा, और जब रख देगा यहाँ से अगेन जो है वो गोट को लेकर लाइन के पास आ जाएगा। यानी ब्रिज पे एक वक्त में एक चीज़ लेके जा सकते हैं। जब लाइन के पास आके गोट को रख देगा, यहाँ से लाइन को लेकर गोट को यहीं पर रख देगा और लाइन को यहाँ से लेकर ग्रास यहाँ पर जो है लाइन को ग्रास के पास रख देगा। तो यहाँ पर ऑलरेडी ग्रास है तो यहाँ पर लाइन भी आ जाएगा। तो अगेन देखें कि यहाँ पर दो चीज़ें हो गई हैं, एग्जैक्ट वो ले आया और यहाँ पर एक गोट रह गई है। तो अब वो सेफली जो है थर्ड पे गोट को भी यहाँ ले आएगा, तो आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। होप सो कि आपको इस प्रॉब्लम की समझ आ गई है, और अगर नहीं भी आई तो इस प्रॉब्लम को खुद सॉल्व करने की कोशिश करें या वीडियो को दोबारा वॉच करें तो आपको समझ आ जाएगी। इतना मुश्किल नहीं है ये प्रॉब्लम, सिंपल सा प्रॉब्लम था। और हम चलते हैं अब अपने नेक्स्ट टॉपिक पर। अच्छा, ये सारी थ्योरी आपके इसी प्रॉब्लम से थी जो मैंने आपको समझा दी कि वो कैसे उसे सॉल्व की। ये सिर्फ आपके लॉजिक के लिए थी, आपके कंसेप्ट के लिए थी, बाकी इसका एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई मकसद नहीं है। नेक्स्ट आपके पास है सर्चिंग वाला टॉपिक। अब सर्चिंग देखें, नाम से पता चल रहा है कि आपने सर्च करना है। क्या सर्च करना है वो भी हम देख लेंगे कि हमने सर्च क्या करना है। सो सर्चिंग में हमने मुख्तलिफ स्टेट्स देखनी है, फिर उनमें ऑपरेटर्स को यूज़ करना है, अपनी सर्च को कंप्लीट करने के लिए मुख्तलिफ पाथ्स देखने हैं, ठीक है, कैसे काम करना है। सो सर्च से पहले हम बात करते हैं, यही जो सर्च है इससे पहले हम tree and graph terminology terminology पे बात करेंगे। तो उस उसके लिए ना ये जो आपके पास सामने जो ग्राफ बना हुआ है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप समझेंगे तो बाकी आपका आगे जो है वो ग्राफ ईजिली आप कर सकेंगे।
इसमें देखिए सबसे पहले टॉप पर यहाँ पर आपके पास ए है। ए आपके पास क्या है, ये आपके पास एक रूट नोड है। रूट क्यों बोलते हैं इसको और रूट नोड क्यों इसलिए इसलिए इसको कहा जाता है क्योंकि इस ये जो है ये आपके पास टॉप पर है और ये किसी दूसरे से जो है वो एक्सप्लोर नहीं है, यानी इसके टॉप पर कोई दूसरा नहीं है, नोड नहीं है, किसी और से एक्सप्लोर नहीं है, ये सिंपली यहाँ पर है। अगर आप सी को चेक करें तो सी से एच भी एक्सप्लोर है और जो है वो जी भी एक्सप्लोर है। इसी तरह अगर हम सी को चेक करें तो ए से जो है वो सी एक्सप्लोर हो रहा है, तो सी क्या है, ये रूट नहीं हो सकता। तो रूट आपका वही है जो एक्सप्लोर नहीं है किसी भी चीज़ से। और उसके अलावा ये जो लास्ट वाले हैं ये सारे जो है ना, ये आपके डी ई एफ जो लास्ट वाले पॉइंट होते हैं इसको आपने लीफ नोड बोलना होता है। ये आपसे एग्जाम में एम सी क्यूज़ में पूछे जा सकते हैं। लीफ नोड कौन से होते हैं, जो लास्ट वन वाले होते हैं इनको लीफ नोड बोला जाता है। ये आपके आखिर में होते हैं, ठीक है, लास्ट में आपके होते हैं। इनसे कोई और एक्सप्लोर नहीं होते। इनसे कोई और एक्सप्लोर मीन्स कि यहाँ से कोई और नंबर नहीं एक्सप्लोर, कोई और नोड नहीं एक्सप्लोर, सो इनको हम बोलते हैं ये लीफ नोड है, ठीक है। बस ये थोड़े से पॉइंट्स हैं, इनको आप लोग याद रख लें अपने एम सी क्यूज़ के लिए ताकि आपको समझ हो। अच्छा, ये हमने ग्राफ की बात की है। अब ग्राफ की भी दो टाइप्स हैं आगे, वो कौन सी है, एक डायरेक्ट है और एक अनडायरेक्ट है और एक डायरेक्ट ग्राफ है, दो ग्राफ हैं। अब ये इनका सिंपल सा कंसेप्ट है। डायरेक्टेड ग्राफ कौन से होते हैं, डायरेक्टेड ग्राफ वो होते हैं जिनको आप एरो से, फुल एरो से डिनोट करते हो, आपको शो होता है कि ये एरो है। और अनडायरेक्टेड में क्या होता है, जिसमें आपके पास कोई एरो वगैरह नहीं होता, कोई जो है वो सिंपल लाइंस की मदद से या एज की मदद से उनको जोड़ दिया जाता है, ठीक है। ये इनका छोटा सा एक कंसेप्ट है। नेक्स्ट देखिए जो आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ पर जो है ना एक आप कह सकते हैं ग्राफ को जो है वो ट्री में रिप्रेजेंट किया गया है, लेकिन यहाँ पर इसको ये बहुत ब्लर सा है, मैं आपको जो नेक्स्ट टॉपिक होगा उसमें ये मेंशन होगा, उसमें हम समझ लेंगे इसको। नेक्स्ट आपके पास देखिए सर्च स्ट्रेटेजी आ रहा है। अब सर्च स्ट्रेटेजी आपके पास कौन कौन सी हैं ये आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी है। चार तरह की स्ट्रेटजीज हैं, चार टेक्निक आप बोल सकते हैं इसको कि चार तरह की टेक्निक्स हैं। कौन सी टेक्निक्स हैं, एक आपके पास है ये वही प्रॉब्लम को सॉल्व करने की टेक्निक्स यूज़ हो रही हैं अब, ठीक है। जैसे हमने पहले देखी है प्रॉब्लम को सॉल्व करने के चार स्टेप देखे थे, अब चार टेक्निक्स और मजीद पढ़ेंगे। उसमें कौन कौन सी हैं, पहली जो टेक्निक है वो ब्लाइंड टेक्निक है जिसको हम अनइन्फॉर्म्ड टेक्निक बोलते हैं, और सेकंड जो है वो ह्यूरिस्टिक है जिसको हम बोलते हैं इन्फॉर्म्ड टेक्निक है। थर्ड वन है पाथ जिसको हम नॉन ऑप्टिमल बोलते हैं, और फोर्थ वन है ऑप्टिमल पाथ। अब आपको याद होना चाहिए कि हमने चार तरह की स्ट्रेटजीज देखी हैं और चारों के नाम आपको अच्छी तरह से आने चाहिए, फिर हम समझ लेंगे इसको कि क्या है। फर्स्ट वन है, मैं अगेन रिवाइज करती हूँ कि ब्लाइंड है जिसको अनइन्फॉर्म्ड बोलते हैं, और एक इन्फॉर्म्ड है जिसको ह्यूरिस्टिक बोलते हैं, पाथ है जिसको नॉन ऑप्टिमल बोलते हैं, और ऑप्टिमल पाथ है, ठीक है। ये चार स्ट्रेटजीज हैं, ये आपकी इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके शॉर्ट क्वेश्चन से। इनके हर ये लाइक ये ऑप्टिमल हो गया या नॉन ऑप्टिमल या ह्यूरिस्टिक हो गया, ये अलग अलग से भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसलिए इनको आपने स्किप नहीं करना, इसको आपने याद कर लेना या समझ लेना। तो समझेंगे कैसे इसको, सबसे पहले हम बात करते हैं ब्लाइंड ब्लाइंड या अनइन्फॉर्म्ड टेक्निक के बारे में। अब देखिए ब्लाइंड ब्लाइंड कौन सी टेक्निक है जिसमें आप सर्च करते हैं हिट एंड ट्रेल वाले मेथड से। अब हिट एंड ट्रेल देखिए नाम से ही पता चल रहा है कि ब्लाइंड है, ब्लाइंड मीन्स होता है अंधा, नज़र नहीं आ रहा था। अब आपको अपना सोल्यूशन तो नज़र नहीं आ रहा, लेकिन आप कोशिश कर रहे हैं, आप बार बार जैसे माउस को पनीर के टुकड़े का नहीं पता था कि किधर है, लेकिन वो कोशिश कर रहा था, वो ब्लाइंड मेथड से लगा था, वो हिट एंड ट्रेल मेथड को अपना रहा था, बार बार देख रहा था और उसको जहाँ लगा कि यहाँ पर मुझे सोल्यूशन मिल जाएगा तो वहाँ उसको सोल्यूशन मिल जाए। लेकिन इसमें यह भी था कि हंड्रेड परसेंट चांसेस नहीं होते कि आपको आपका सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। समटाइम ऐसा भी होता है कि आपको आपका सोल्यूशन नहीं भी मिलता। लेकिन ब्लाइंड टेक्निक कौन सी होती है ये आपको आप जान चुके हैं कि ब्लाइंड टेक्निक वो होती है जिसमें आप हिट एंड ट्रायल को अप्लाई करते हैं, यानी आप चेक करते हैं, आपको आपको एग्जैक्ट नहीं पता होता कि ये आपका सोल्यूशन है, लेकिन आप फिर भी चेक कर रहे होते हैं, अपनी कोशिश कर रहे होते हैं और फाइनली आपको सोल्यूशन मिल भी जाता है और नहीं भी मिल सकता। अच्छा, ये था हमारे पास जो है अनइन्फॉर्म्ड था। अब इन्फॉर्म्ड जिसको ह्यूरिस्टिक बोलते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ह्यूरिस्टिक अप्रोच कौन सी अप्रोच होती है? ये वो अप्रोच होती है जिसमें आपको थोड़ा सा गाइडेंस मिल जाती है, यानी आपको आइडिया हो जाता है कि इसका सोल्यूशन यहाँ हो सकता है, यहाँ इसका सोल्यूशन है। यानी आप हिट एंड ट्रेल वाले मेथड को अप्लाई नहीं करते कि हर जगह जाएँ देखें, हर जगह हर रास्ते को चेक करें, नहीं, ऐसा नहीं होता। इसमें आपको थोड़ा सा इशारा मिल जाता है। अब इशारा कैसे मिलेगा, हम उसी एग्जाम्पल को सामने रखें जैसे वो माउस वाला था, उसको थोड़ा सा अगर उससे पनीर के टुकड़े की अगर उसे स्मेल आती है तो वो जान जाएगा कि ये जो रास्ता है ये हो सकता है उसकी तरफ जा रहा हूँ, क्योंकि वहाँ से उसको स्मेल बहुत तेज़ी से आ रही है किसी चीज़ की या खुशबू आ रही है उसको, तो वो उससे अंदाज़ा लगा सकता है कि यहाँ पर जो है वो पनीर का टुकड़ा मुझे मिल सकता है। सो होप सो कि अनइन्फॉर्म्ड और इन्फॉर्म्ड यानी ब्लाइंड और अनब्लाइंड में आपको समझ आ चुकी होगी कि ये दो कंसेप्ट कैसे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वो क्या होता है कि माउस जो है जब उसको स्मेल आएगी चीज़ों की तो वो क्या होगा, वो अपने सोल्यूशंस तक के करीब जाता रहेगा और फाइनली वो वो अपने सोल्यूशन को हासिल कर लेगा। अच्छा, थर्ड वन है ऑप्टिमल्स, और एक था ऑप्टिमल और एक था नॉन ऑप्टिमल। अच्छा, पहले हम नॉन ऑप्टिमल पे बात कर लेते हैं। अच्छा, नॉन ऑप्टिमल और ऑप्टिमल में ये दोनों सेम है, जैसे ब्लाइंड और अनब्लाइंड था और ऑप्टिमल और नॉन ऑप्टिमल हैं, ठीक है। और इनको सम टाइम ऐसा भी होता है कि इनको डिफरेंट नामों से, यानी इनके जो दो दो नाम दिए हुए उनसे पुकारा जा सकता है, ठीक है। अच्छा, ये जो हमारे पास नॉन ऑप्टिमल है इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो आपका प्रॉब्लम है ना, आप उसका सोल्यूशन फाइंड करते हो, लेकिन कौन से कौन सा सोल्यूशन कि जहां आपको लग रहा है कि यहाँ यही सोल्यूशन है, यही इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन है, वो सोल्यूशन आप लेके पिक करते हो, बाकी आप वर्किंग उस पर स्टॉप कर देते हो। लाइक like, यहाँ अगर एक आपको कोई कहे कि आप फलां समंदर में जाके देखो यहाँ पर मछलियाँ हैं या नहीं हैं, वो उस समंदर में पानी है या नहीं है, तो आप जाके फाइंड करते हो कि सिर्फ आपका काम क्या होगा कि आपने सोल्यूशन देखना, आपने जाके देखना है मछलियाँ नहीं हैं तो ठीक है आपका काम हो गया, आप मज़ीद उस पर वर्क नहीं करोगे, ठीक है। इसी तरह जो है वो ऑप्टिमल की अगर बात करें तो आपने यहाँ पर ओनली सोल्यूशन को देखना है, बाकी स्टेप को सबको क्या करना है, इग्नोर कर देना है।
यानी तमाम पॉसिबल सोल्यूशन जितने भी हैं ना उनको आपने चेक ज़रूर करना है, ठीक है। ऑप्टिमल पाथ में क्या होता है कि आपने तमाम को चेक ज़रूर करना है पाथ को, लेकिन ट्राई क्या करना है कि आप बेस्ट सोल्यूशन जो आपका है उसको लेकर आप काम को ख़त्म कर दें। सो होप सो कि ये चार कंसेप्ट जो हैं आपको समझ आ गए होंगे। नेक्स्ट आपके पास जो टॉपिक है वो है simple search algorithm. Simple search algorithm में दो तरह के आपके पास एल्गोरिथम आ जाते हैं, एक है डी एफ एस और दूसरा है F S B F S sorry B F S, ठीक है। एक है डी एफ एस और दूसरा है B F S. Depth first search है और ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च है, दो एल्गोरिथम है आपके पास। इन दोनों के नाम एम सी क्यूज़ के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि हर बार ये नाम फुल नहीं यूज़ होता, सिर्फ डी एफ एस यूज़ होता है और बी एफ एस यूज़ होता है। सो याद रखिएगा कि आपने दो कंसेप्ट अप, अपने सामने रख लिए हैं, एक है डी एफ एस और दूसरा है बी एफ एस। अब ये आपके साथ काफ़ी देर तक अटैच रहेंगे, मतलब काफ़ी लेक्चर्स में इनका जिक्र होता रहेगा, इसलिए इनको स्किप नहीं करना, इनको जो है वो लाइट नहीं लेना, ठीक है। इनको यहाँ पर आप लिख लें और याद कर लें कि डी एफ एस आपका जो होता है डेप्थ फर्स्ट सर्च है और जो बी एफ एस है वो है ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च। ये किसी भी सूरत जो है वो एग्जाम में स्किप नहीं होता, या तो ये एम सी क्यूज़ में आपके आएंगे या शॉर्ट क्वेश्चन में। शॉर्ट क्वेश्चन में भी बहुत चांसेस होते हैं इनके। अच्छा, इन पे हम बात कर लेते हैं ये आपके पास कौन से हैं। तो देखें, सबसे पहले हम हमारा है simple search algorithm applied to depth first search. Depth first search को आप आपने इस एल्गोरिथम के अंदर क्या करना है, इस चीज़ को गौर से समझें कि हमने इसमें जो आपका गोल है, गोल स्टेट है, यानी डीपर टू डीपर या लास्टर टू लास्टर, हम आपने उसको फाइंड करना होता है, ठीक है। ये आपको होता है डेप्थ। डेप्थ नाम से पता चलना है कि डीप हो, तो उसमें आपने क्या करना है, अपने गोल को फाइंड करना है। और कैसे फाइंड करना है, आपके पास जो ट्री दी होगी उसके लेफ्ट साइड को आपने स्टार्ट करना है और अपने गोल तक पहुंचना है। ये इसका फार्मूला एक दिया हुआ है, ये सिर्फ आपके एग्जाम्पल जो है वो एम सी क्यूज़ के लिए इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इसको समझने के लिए आपको इस डायग्राम को देखना होगा, तभी आपको जाके समझ आएगी। अब देखें, यहाँ पर मैं इसको ड्रा कर देती हूँ। आपके पास एक ट्री है जिसमें आपके पास टॉप पर जो है वो एस है और साइड पे उसकी एक जो है ए है और दूसरी साइड पे उसके बी है, ठीक है। अब आपने यहाँ पर देखिए एक क्यू लिया और दूसरा विजिटेड लिया। आपने एक टेबल बनाना है, सबसे पहला जो स्टेप आपने करना है, क्योंकि एग्जाम में भी ऐसा ही होगा कि आपके पास असाइनमेंट और एग्जाम दोनों में आपके पास इस तरह ग्राफ दिया होगा और उसमें आपने क्या करना है, उसको उसकी अगर आपने डेप्थ फर्स्ट सर्च करना है, एल्गोरिथम बनाना है उसके लिए, तो आपने सबसे पहले एक टेबल बनाना है। अच्छा, टेबल किस तरह से बनाना है, टेबल में आपने क्यू रखना है सबसे पहले। क्यू क्यों क्यों जिस जिस चीज़ को आपने सर्च करना है उसको आपने क्यू के अंदर रखना है और विजिटेड के अंदर जिस पर आप विजिट कर रहे हैं, जिन नंबर्स पे आप या जिन नोट्स पे आप विजिट कर रहे हैं उसको आपने यहाँ पर रखना है। सो, आपने एक टेबल बनाना है जिसमें क्यू और विजिटेड एरिया लिख दिया। लाइक आपकी असाइनमेंट आई है, आपको एक ग्राफ दे दिया गया या ये ट्री दे दी गई है और आपने एक टेबल बना ली। अब इस टेबल पर नेक्स्ट स्टेप आपने क्या करना है उसको भी देख लें।
पहला स्टेप आपने फॉलो कर दिया। सेकंड स्टेप में आप देखें, आपने पहले हमने कहा था ना कि क्यू, ये जो क्यू हमने लिया है इसके अंदर हमने एस को रखना है और विजिटेड हम एस पर ही हैं, स्टार्ट हमने यहाँ से लेना है, आपका स्टार्टिंग पॉइंट एस है। तो आपने लिखा कि आप क्यू क्यू में आपने लिखा कि आप एस पे विजिट कर रहे हैं और आपने विजिट करके क्या फाइंड किया, एस फाइंड किया। अब देखें जब आप एस को देखेंगे, एस की एक्स से एस से जो आगे निकले हुए आप कह सकते हैं कि एक्स से दो नोड्स एक्सप्लोर हैं, वो आपके पास है ए और बी, दो एक्सप्लोर है, ठीक है। तो आपने जब एक्स को देखा, एक्स को विजिट किया तो आपको ए और बी मिले। तो आपने नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, आपने लिख देना है कि आपको ए और बी जो है वो एस से मिल गए हैं। तो आपने इस देखें इस स्टेप के अंदर यहाँ पर आपने लिखा कि अब आप ए और बी को विजिट करें, यहाँ पर आपने ए और बी को मेंशन कर दिया और आप यहाँ पर जो विजिटेड एरिया होता है ना वो उसमें सारे बताने होते हैं कि आपने पहले एस लिया था और साथ ए भी ले लिया और बी भी ले लिया, ये तीन काम आपने कर लिए, आपका ये ग्राफ रेडी हो गया यहाँ तक, ठीक है। आपने विजिटेड भी बता दिए और आपने सारी चीज़ें बता दी। अब देखिए आपने एस के बाद ए और बी भी बता दी। अब आपके पास कौन से रह गए, अब आपके पास सी डी रह गए और ये वाला बी रह गया, क्योंकि आपने इसको एक्सप्लोर कर लिया और लेफ्ट साइड को आप लेकर चलेंगे। ये बात याद रखनी है, लेफ्ट साइड को पहले लेकर चलना है। अब आपने सी को लिया और आप बता रहे हैं डी को लिया और साथ आपका बी रह गया, इसको ले लिया आपने, ठीक है। ये तीनों आपने एरिया ले लिए, इसको आपने यहाँ पर देख लें। यहाँ देखें आपने लिया सी को भी ले लिया, फिर साथ डी को ले लिया और साथ ई बी को ले लिया। आपके फ़िलहाल आपके क्यू में ये तीनों दर्ज हो जाएंगे। जब ये तीनों दर्ज हो जाएंगे तो आप बताएंगे कि आपने सी डी और बी लिया तो आपने क्या फाइंड किया। अब आप बताएं कि एस भी फाइंड हो गया, ए भी फाइंड हो गया, सी भी फाइंड हो गया, डी भी फाइंड हो गया और बी भी फाइंड हो गया। आपके विजिटेड जो हैं वो ये सारे बन जाएंगे यहाँ तक। तो अब आपका जो विजिटेड एरिया है वो कितना बन जाएगा, वो आपका S A B C D बन जाएगा। अब आपके पास नेक्स्ट कौन सा रह गया, जी और एच रह गए। तो आपने ये देखें यहाँ से अब सी ये सारा एरिया हमने कवर कर लिया था। अब यहाँ से आपने देखना है कि जी भी आपने लेना है, भी एच भी आपने लेना है और साथ डी भी लेना है और साथ बी भी लेना है, ठीक है। इसको आपने रख लिया क्यू के अंदर और साथ आपने स्टार्ट से बताना है, क्योंकि आपने विजिटेड में पूरा विजिट बताना होता है कि आपने कहाँ से लेकर चले हैं। तो विजिटेड में आपने बताया कि एस लिया, फिर ए लिया, फिर बी लिया, फिर सी लिया, फिर डी लिया और इसी तरह फिर डी के बाद आपने क्या लिया, जी लिया और एच लिया, ठीक है। ये आपका नेक्स्ट स्टेप होगा। इसी तरह ये स्टेप आपने फॉलो करने हैं। ये जितने भी आगे ना आप लोग अब आसानी से कर लोगे। अगर नहीं समझ आती तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, मैं दोबारा करवा दूँगी ये चीज़ें, लेकिन इसको स्किप नहीं करना, इसको इग्नोर नहीं करना। यहाँ पर आपको लास्ट जो है वो अपना मिल जाएगा, ठीक है। जहाँ पर लास्ट आपको पॉइंट अपना मिल जाए, यानी लाइक आपका एच जो है वो एंडिंग पॉइंट था, वो आपको जब आप उसको फाइंड कर लें तो आप अपने ग्राफ को जो है वहाँ पर ख़त्म कर दें। सो, इसको स्किप नहीं करना, इसको रेफ रजिस्टर पे सॉल्व करें। यहाँ से आपके असाइनमेंट भी आती है, आपके एम सी क्यूज़ भी बनते हैं, आपके शॉर्ट क्वेश्चंस भी बनते हैं, इवन कि आपके लॉन्ग क्वेश्चन भी इस पैराग्राफ से बनते हैं।
सो इसको स्किप नहीं करना। आगे देखिए simple search algorithm applied to breadth first search. अब आपके पास कौन सा एल्गोरिथम आ गया है, B F S. B F S में आपने क्या करना होता है, इसमें आपने लेवल बाय लेवल चलना होता है। अब देखें डी एफ एस था और बी एफ एस था ना, डेप्थ था तो डी था तो ब्रेथ हो गया तो बी हो गया। ब्रेथ फर्स्ट एल्गोरिथम में क्या करना होता है, सर्च में क्या करना होता है, यहाँ पर इस फार्मूले को अपने एम सी क्यूज़ के लिए याद रख लें, बाकी हम इस पर बात करते हैं। अब देखें बी एफ एस में आपने क्या करना है, लेवल बाय लेवल चलना है। तो लेवल बाय लेवल चलने के लिए आपने क्या करना होगा, यहाँ देखिए आपने सेम उसी तरह से क्यू के लिए एक ड्रा कर दी, यहाँ पर आप विजिटेड जो है यहाँ पर विजिटेड लिखेंगे और यहाँ पर आप जिस चीज़ को विजिट कर रहे हैं ना उस नंबर्स को लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ से अब आप ए बी लिखेंगे सबसे पहले, उसी तरह एस एस लिख देंगे यहाँ, यानी स्टार्टिंग पॉइंट आपका एस हो जाएगा, दूसरा विजिटेड भी एस हो जाएगा, दूसरा फिर एस ए बी हो जाएगा। अब देखिएगा नेक्स्ट इसका किस तरह से काम होता है, इस ग्राफ में और उस ग्राफ में फ़र्क आपको समझ आ जाना चाहिए, क्योंकि ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इनको स्किप करोगे तो आप अपना काम नहीं कर सकोगे, ठीक है, क्योंकि आपके जितने भी आगे काम होगा या आपके असाइनमेंट्स हैं या जे डी बी सोल्यूशन होता है वो इन पे डिपेंड होता है और आपके एम सी क्यूज़ भी इसी पे डिपेंड होंगे, ठीक है। तो इसको आपने क्या करना है, इसको स्किप नहीं करना। अच्छा, यहाँ पर देखिए आपने क्या किया, यहाँ पर आपने एस को रखा सामने, एस आपका जब सामने आया यहाँ पर, अब एस एस आपके हो गए, एस से आपका ए और बी निकला, आपने लिख दिया कि यहाँ पर एस से आपका ए और बी फाइंड हुआ। सेकंड स्टेप आपने ये किया, एक मिनट मैं इसको यहाँ से ए और बी फाइंड हुआ। अब आप देखिए यहाँ से बताएंगे कि एस के बाद आपका ए और बी फाइंड हो गया, ये आपका विजिटेड एरिया यहाँ पर आ गया। थर्ड स्टेप में आपने क्या किया, अब आपका एस जो है, एस एस आपने ख़त्म कर लिया ना, हो गया, अब आप इसको छोड़ देंगे, ठीक है। यानी आपके पास जो ब्रेथ फर्स्ट एल्गोरिथम है इसमें फर्स्ट इन फर्स्ट आउट होता है। First in first out means कि आपने अब इसको आउट कर देना है, ठीक है। ये जो इन हुआ था ना फर्स्ट पे, इसको आउट कर देना है। सो, आपने फाइफो टेक्निक इसमें यूज़ करनी है, F I F O. FIFO technique जो होती है वो ब्रेथ फर्स्ट एल्गोरिथम के अंदर या सर्च के अंदर यूज़ होती है। और इसमें वर्क कौन सा होता है, हॉरिजॉन्टल वर्क होता है। हॉरिजॉन्टल मीन्स कि आपने इसको एरिया को भी देखना होता है, उस बी वाले एरिया को भी देखना होता है, क्योंकि इससे पहले जो सर्च हमने देखी थी हम सिर्फ लेफ्ट साइड को देख रहे थे, राइट साइड को हमने इग्नोर रखा था। लेकिन यहाँ पर हमने लेफ्ट भी देखना है, राइट भी, क्योंकि हम हॉरिजॉन्टल वर्क कर रहे हैं। और उसके अलावा फाइफो टेक्निक को आपने लेकर चलना होगा। फाइफो टेक्निक में फर्स्ट जो होता है वो इग्नोर होता है। तो अब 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 आपका एल्गोरिथम कैसे बनेगा, आपका ये विजिटर टेबल, इसमें से ये फर्स्ट जो है फर्स्ट इग्नोर होता रहेगा। अब की बार जो है वो एस इग्नोर हुआ है, फिर नेक्स्ट टाइम जो है वो बी भी इग्नोर हो जाएगा, फिर सी भी इग्नोर हो जाएगा, और आगे इसी तरह स्टेप चलते रहेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए इन्होंने एस जो था वो यहाँ पर इग्नोर हो गया और बी सी डी आ गया, ठीक है। ये बी और सी डी आ गया। जब बी सी डी आ जाएगा तो नेक्स्ट टाइम क्या आएगा, सी डी ई एफ आ जाएगा, सी डी बी इग्नोर हो जाएगा, ठीक है, फिर सी डी ई एफ आ जाएगा। और इसी तरह उससे जो नेक्स्ट स्टेप होगा उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर C D F G H आ जाएगा, ठीक है, और बाकी इग्नोर होते रहेंगे। सो ये सारे ग्राफ आपने इसको सॉल्व करना है, इस पर मेहनत करनी है। आपको कंसेप्ट समझ आ गया, अब आपने इसमें किसी स्टेप को छोड़ना नहीं होता, ठीक है। बी एफ एस में किसी स्टेप को छोड़ना नहीं होता, हॉरिजॉन्टली वर्क करना होता है, फाइफो टेक्निक यूज़ करनी होती है। यहाँ आप याद रख लें कि आपने जो है वो ब्रेथ फर्स्ट एल्गोरिथम के अंदर फाइफो टेक्निक यूज़ करनी है। F I F O first जो इन होता है उसको फर्स्ट को क्या करना है, आउट भी करना है, उसको ख़त्म करना है, तभी जाके आपकी ये जो है वो पूरी ट्री बनेगी। और हॉरिजॉन्टली चलना है, ठीक है, हॉरिजॉन्टली आपने इसको सर्च करना है। बस ये दो स्टेप या कंसेप्ट आप कह लें, इनको आप लोगों ने याद रखना है कि दो कंसेप्ट आपने इसको यूज़ करने हैं। इसकी होप्स हो कि समझ आ गई होगी, इतना मुश्किल नहीं है। अगर नहीं भी समझ आई तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ दोबारा इसको रिवाइज़ कर दूंगी ताकि ये चीज़ आपको समझ आ जाए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये स्किप नहीं करना आप लोगों ने। अगर आप इसको स्किप कर देंगे तो पेपर में तो आते ही सारे यही ट्रीज़ बने होते हैं, आपने उसको परफॉर्म करना होता है, तो फिर अगर आपको ये समझ नहीं आएगा तो आप आगे नहीं कर पाएंगे। सो नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है problem with D F S and B F S. ये प्रॉब्लम्स हैं उसके साथ, उसके लिए सिर्फ ये दो लाइंस आप याद रख लें, ठीक है। ये आपके एम सी क्यू के लिए इंपॉर्टेंट, यहाँ पे समझने वाली कोई चीज़ नहीं है कि डी एफ एस क्या करते हैं, can run forever in search space, ठीक है, इसकी लेंथ पाथ वगैरह बनाई इनफाइनाइट होती है। और डी एफ एस जो होता है वो does not guaranteed finding the जो है वो स्लोवेस्ट गोल, के कोई कंफर्म नहीं है कि ये अपना गोल जो है वो हासिल कर ले, ठीक है। जैसे हमने हिट एंड ट्रेल के मेथड में देखा था ना कि कंफर्म नहीं होता कि हम अपने गोल तक पहुँच सकें। और डी एफ एस का जो सबसे आप डिसएडवांटेजेस कह सकते हैं वो ये है कि ये जो है एक सम टाइम ऐसा भी होता है कि आपके पास बहुत ज़्यादा नंबर आ जाते हैं तो आप कब तक अपने फाइनल स्टेज तक जाने के लिए आपकी लेंथ जो है वो बहुत बढ़ जाती है। सो बस ये दो लाइंस याद रख लें। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है, यहाँ पर लेक्चर फिनिश हो जाता है। हम नेक्स्ट देखेंगे इंशाल्लाह प्रोग्रेसिव डीपनिंग में। ये आपका more and more important and आप कह सकते हैं कि इंटरेस्टिंग टॉपिक है आगे, ये सारा ग्राफ से रिलेटेड है। बस आपके यही लेक्चर ग्राफ पे डिपेंड है, बाकी आपका जो है वो थ्योरी ही होगी, आपको समझ आएगी तो आप सारा कर लेंगे ईजिली। सो ग्राफ को स्किप नहीं करना, अगर समझ आ गई तो वेल एंड गुड, नहीं समझ आई तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं इसको नेक्स्ट लेक्चर के साथ दोबारा रिवाइज़ कर दूँगी। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आज के लिए इतना ही था। ओके, अल्लाह हाफिज़।